Paris Olympic 2024 से जुड़ा हुआ, जहां पर Manu Bhaker ने 10 मीटर एयर पिस्टल में 221.7 अंकों के साथ जो है मेडल जीत लिया है। मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं Manu Bhaker. ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं किस तरीके से जो है Manu Bhaker ने यहां पर 10 मीटर एयर पिस्टल के फाइनल में 221.7 पॉइंट्स हासिल कर ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है। बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं Paris Olympic 2024 से जुड़ी हुई, जहां पर भारत के खाते में पहला मेडल आ गया है। भारतीय महिला शूटर ने जो है पहला मेडल दिलाया दिलाया है देश को। Paris Olympic में भारतीय शूटर Manu Bhaker ने इतिहास रच दिया है। उन्होंने women's 10 metre air pistol event में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ओलंपिक के इतिहास में शूटिंग में मेडल दिलाने वाली मनु पहली भारतीय महिला हैं। उन्होंने फाइनल में 221.7 पॉइंट्स के साथ कांस्य पदक जीता है। तस्वीरें हम आपको ओलंपिक 2024 पेरिस से सीधे LIVE तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां पर भारत ने इतिहास रच दिया है। भारतीय शूटर महिला शूटर Manu Bhaker ने यह इतिहास रच दिया है और उन्होंने पहला मेडल दिलाया है और उनका बयान भी आ गया है। पहली प्रतिक्रिया उनके सामने आई है। उन्होंने कहा है कि अभी और भी मेडल मिलने हैं। पीएम मोदी ने भी बधाई दी है। प्रधानमंत्री मोदी का भी ट्वीट आ गया है। Manu Bhaker का एक पदक ऐतिहासिक है, यह प्रधानमंत्री मोदी ने लिखा है। तो ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। Manu Bhaker ने इतिहास रच दिया है। ओलंपिक में Manu Bhaker ने कांस्य पदक जीत लिया है। ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। इस वक्त बेहद बड़ा अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं ओलंपिक 2024 से जुड़ा हुआ, जहां पर आ, महिला शूटर Manu Bhaker ने भारत को बड़ी सफलता दिलाई है और 221.7 अंकों के साथ जो है भारत को पहला गोल्ड मेडल, माफ करिएगा ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है। तो भारत के खाते में पहला मेडल आया है ओलंपिक से निकलकर। तो किस तरीके से इस इवेंट में कोरिया की ओ ए जिन ने गोल्ड जीता है। उन्होंने 243.2 पॉइंट स्कोर करके ओलंपिक रिकॉर्ड बनाया है। कोरिया की ही किम एजी ने सिल्वर मेडल जीता है। उन्होंने 241.3 पॉइंट बनाए हैं। हालांकि भारतीय महिला शूटर ने भी <clears throat> भारत को पहला मेडल दिलाया है। तो ये बेहद अहम खबर है Paris Olympic 2024 से, जहां पर शूटिंग में 12 साल बाद जो है भारत को ये मेडल मिला है। Manu Bhaker ने भारत को ओलंपिक में 12 साल बाद शूटिंग का मेडल दिलाया है। भारत को इस खेल में आखिरी ओलंपिक मेडल 2012 में मिला था और अब देखिए 2012 के बाद आज 2024 में 12 साल बाद जो है अब भारत को ये मेडल मिला है। प्रधानमंत्री मोदी ने भी ट्वीट किया है और लिखा है, देश के लिए पहला पदक जीतने पर बधाई। ये प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट कर लिखा है और लिखा है कि ये एक ऐतिहासिक पद है, ऐतिहासिक कह सकते हैं सफलता है भारत के लिए। जिस तरीके से Paris Olympic की शुरुआत हुई है, हालांकि पहले चाइना ने यहाँ पर दो से तीन मेडल जीत लिए थे, लेकिन अब भारत का भी खाता खुल गया है। और जिस तरीके से ब्रॉन्ज मेडल जीतने में कामयाब रही हैं यहाँ पर भारतीय महिला शूटर Manu Bhaker, उन्होंने जो है ब्रॉन्ज मेडल जीतकर इतिहास रच दिया है। 12 साल बाद शूटिंग में किसी महिला ने यह इतिहास रचा है। इससे पहले 2012 में जो है आखिरी ओलंपिक मेडल में ये कह सकते हैं मेडल मिला था। यह शूटिंग में भारत का अब तक का पांचवां मेडल है। राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने 2004 में सिल्वर, अभिनव बिंद्रा ने 2008 में गोल्ड और 2012 में विजय कुमार ने सिल्वर और गगन नारंग ने ब्रॉन्ज जीता था। फिलहाल ये बेहद अहम खबर देश के लिए कह सकते हैं, एक गौरवान्वित महसूस कराने वाली खबर ओलंपिक 2024 से, जहां पर Manu Bhaker ने ब्रॉन्ज जीता है, ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है। 10 मीटर एयर पिस्टल में भारत को यह मेडल मिला है और किस तरीके से जो है यहाँ पर Manu Bhaker ने इतिहास रच दिया है। एक ऐतिहासिक कह सकते हैं सफलता भारत के हाथ 221.7 अंकों के साथ जो है यहाँ पर Manu Bhaker ने मेडल जीत लिया है और मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। इससे पहले 2012 में जो है भारत के खाते में ओलंपिक का आखिरी पद कह सकते हैं मेडल आया था, लेकिन अब देखिए किस तरीके से भारत ने अपना खाता खोल दिया है। और इसी सफलता पर प्रधानमंत्री मोदी ने भी ट्वीट किया है। ट्वीट कर उन्होंने Manu Bhaker को बधाई दी है और इसे ऐतिहासिक सफलता बताया है। तो 10 मीटर एयर पिस्टल में भारत को मेडल मिला है। तो किस तरीके से जो है लगातार ओलंपिक पर सबकी नज़रें बनी हुई थी कि आज कहीं ना कहीं भारत के खाते में कोई ना कोई मेडल आ सकता है। तो भारत के खाते में मेडल आ गया है और कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल जीतने में कामयाब रही हैं भारतीय महिला शूटर Manu Bhaker. तो ये बड़ी जानकारी, बड़ा अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।